बहुत ज़ोरों की भूख लगी हो और बिल्कुल 10 मिनट में रेस्टोरेंट स्टाइल कुछ खाने का मन हो तो ये कुकर में हम लोग बनाएँगे पास्ता की रेसिपी जो बिल्कुल झटपट से 10 मिनट में तैयार हो जाएगी। और इतनी जूसी और इतनी टेस्टी ये रेसिपी बन कर के तैयार होती है कि आप यकीन नहीं करेंगे और टेस्ट की तो बिल्कुल गारंटी है। तो चलिए फिर बिना देर किए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने सब्जियों को काट लिया है अपने मनपसंद की, आप कोई सी भी सब्जियाँ ले सकते हैं। और साथ में मैंने यहाँ पर लिया है तीन बड़े प्याज और कुछ लहसुन की कलियाँ। अगर आपको लहसुन की पसंद नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्याज को हम लोग छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटना है और बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा भी नहीं काटना है। तो यहाँ पर प्याज को देखिए बिल्कुल मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में रफली काट लिया है। साथ ही में हम लोग यहाँ पर लहसुन भी, उसे भी हम लोग फाइन चॉप कर लेंगे और साथ में कुछ हरी मिर्च लेंगे। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा जैसे भी हो आप ले सकते हैं। इन सारी सब्जियों को काटने के बाद एक Pressure Cooker में दो बड़े चम्मच डालेंगे ऑयल और एक चम्मच के करीब डालेंगे बटर। दोनों जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें चॉप्ड लहसुन को डाल देंगे। हल्का सा कच्चापन इसका निकलेगा तो इसमें कटे हुए मिर्चे को डाल करके हल्का सा कलर चेंज होगा तो डालेंगे कटे हुए प्याज और इन सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। जब तक हमारे प्याज सॉफ्ट हो रहे हैं तब टमाटर को रफली काट लेंगे। यहाँ पर देखिए प्याज हमारे बिल्कुल भून चुके हैं, कलर भी हल्का जो है ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम लोग डालेंगे अपने कटे हुए टमाटर को। साथ में टमाटर के साथ साथ ही डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और एक चम्मच भर कर डालेंगे काली मिर्च पाउडर। इन सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से हम लोग मिला लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर सॉफ्ट होने के लिए छोड़ देंगे और Pressure Cooker को ढक देंगे। यहाँ पर देखिए एक मिनट हो चुका है। फिर मैंने टमाटर और प्याज को अच्छे से चला दिया है और चलाने के बाद फिर Pressure Cooker में इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। सारे प्याज टमाटर बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब यहाँ पर अपनी सब्जियों को जो मैंने काटा था, एक बाउल के करीब कॉर्न लिया है, थोड़े से बीन्स, ब्रोकली, साथ में लिया है कटे हुए शिमला मिर्च और कटा हुआ गाजर। यहाँ पर जो भी सब्जियाँ आपको पसंद हो आप उसे लें, जो ना लेना हो उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर इन सारी सब्जियों को अब हम लोग इस स्टेज पर डाल देंगे। डालने के बाद इन सारी चीज़ों को हाई फ्लेम पर हम लोग फ्राई करेंगे।
सब्जियों को हाई फ्लेम पर फ्राई करने से सब्जियों के अंदर एक जो इसका क्रंचीनेस है वो बना रहता है। तो यहाँ पर देखिए फ्लेम को हाई रखा है मैंने और यहाँ पर डालेंगे हम पास्ता मसाला। आप किसी भी ब्रांड का या कोई भी पास्ता मसाला ले सकते हैं। पास्ता मसाला डालने से हमारे पास्ते के अंदर का टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। यहाँ पर दो कप मैंने रवा पास्ता लिया है, जिससे कि हमारा जो पास्ता है वो और हेल्दी हो और इसे ठंडे पानी इसके अंदर डाल करके इसे ठंडे पानी से हम लोग बिल्कुल अच्छे से धो लेंगे, जिससे कि इसके अंदर का स्टार्च निकल जाए। हम लोगों को यहाँ बॉयल नहीं करना है, इस वजह से उसे अच्छे से धो लेना है। यहाँ पर हाई फ्लेम पे सब्जियाँ भी हमारी बिल्कुल अच्छे से भुन चुकी हैं। अब अपने पास्ते को इसके अंदर हम लोग ट्रांसफ़र कर देंगे। और देखिए जो है इसके बाद पास्ते के हिसाब से आपको यहाँ पर नमक डालना है, क्योंकि पहले भी हमने नमक डाला हुआ है। पानी को डालते समय बिल्कुल ध्यान रखेंगे। यहाँ पर देखिए दो कप मैंने पास्ता लिया था और उतनी सारी सब्जियाँ, तो दो कप से थोड़ा कम ही पानी डालेंगे। और पानी को चेक करने के लिए एक और क्वांटिटी है, थोड़ा सा तेल डाल देंगे, जिससे कि हमारा पास्ता जो है वो बिल्कुल अच्छे से न चिपके। पानी को देखने के लिए क्या करेंगे कि पास्ते के नीचे तक पानी रखेंगे, यानी कि पास्ते को पानी से बिल्कुल ढकना नहीं है। देखिए हमारा जो पानी है वो पास्ते के नीचे है। अगर इस क्वांटिटी में आप पानी रखेंगे तो आपका पास्ता बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। और हाई फ्लेम पर एक विसिल आने देंगे। इसके बाद प्रेशर से आधा प्रेशर हम लोग निकाल देंगे। इसके बाद कुकर को ठंडा होने देंगे। और इस तरह से देखिए बिल्कुल पाँच से सात मिनट हमारा पास्ता बिल्कुल बन करके तैयार है। अब इसमें हल्का सा चिली फ्लेक्स और हर्ब्स थोड़ा सा डाल देंगे। साथ में एक बड़े चम्मच भर करके सॉस डालेंगे। अगर ये सारी चीज़ें आपको नहीं डालनी है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे पास्ते का टेस्ट बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल हो जाता है और बिल्कुल झटपट से बन करके तैयार होता है। ये हेल्दी पास्ता इसलिए है क्योंकि मैंने यहाँ पर रवा सूजी से बने हुए पास्ता का इस्तेमाल किया है। तो इस तरह से अगर आपको भूख लगी हो और झटपट से 10 मिनट में, या बच्चे भी शाम को कहीं से खेल करके आते हैं या स्कूल से आते हैं या जैसे भी अगर हल्की फुल्की भूख लगी और कुछ बच्चे डिमांड कर रहे हो कि मम्मी अच्छा कुछ खाना है, तो ये पास्ता कुकर में बिल्कुल पाँच से सात मिनट में बनाइए और बच्चों को दीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा पास्ता जो है कितना परफेक्ट बना है और पास्ता आपस में स्टिकी भी नहीं हुए हैं, बिल्कुल अलग-अलग हमारे जो है वो पास्ते बन कर के तैयार हैं। तो पानी का मेजरमेंट अगर आप अच्छे से रखेंगे तो आपका पास्ता बिल्कुल परफेक्ट बन कर के तैयार। तो चलिए आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और हम लोग मिलते हैं एक और नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।